वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। YOUTUBE में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
26 june 2023 को कंडक्ट हुए UP triple S C vdo re exam 2018 की Second shift का Reasoning सेक्शन हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है इक्यावन नंबर, किसी राठौड़ परिवार के बारे में बात हो रही है जहाँ पे मकान मालिक कौन है? गजेंद्र। इनकी शादी हुई है पुष्पा से। तो क्वेश्चन को लंबा करने के लिए पहली लाइन जोड़ दी है, बाकी है ये सिंपल ब्लड रिलेशन का मामला। तो यहाँ पे ये गजेंद्र, ये पुष्पा, ये आपस में पति पत्नी है दोनों। इन दोनों के दो बच्चे हैं, स्नेहा और रमन। ये स्नेहा, ये रमन, ये आपस में भाई बहन हैं। अब विक्रम ने स्नेहा से शादी की है, यानी स्नेहा का जो विवाह हुआ है वो विक्रम से हुआ है। और राधिका रमन की पत्नी, और रमन की शादी किससे हो रखी है? राधिका से। अब आगे है, नेहा जो है वो स्नेहा की इकलौती पुत्री है, ये नेहा है। और राधा जो है वो राधिका की इकलौती पुत्री है, यानी राधिका और रमन की। अमन जो है वो राधा का इकलौता भाई है। ये पूरा अपना मामला बन चुका है। अब यहाँ पे पुष्पा जो है वो नेहा से किस प्रकार से संबंधित है? तो नेहा की माता कौन है? स्नेहा। और स्नेहा की भी माता कौन है? ये पुष्पा है। तो पुष्पा के हिसाब से नेहा कौन है? बेटी की बेटी, यानी पुष्पा खुद क्या है? तो नानी। ये सेम क्वेश्चन जो है आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं, वीडियो को पॉज करके अगर आप अटेम्प्ट करना चाहें तो। अब यहाँ पे ये सीरीज आपको पूरी करनी है, एक दो तीन, इसके बाद इधर क्या आएगा? तो इन दोनों को देखें आप, तो ये इस तरफ पॉइंट है, ये इस तरफ पॉइंट है, तो ये पॉइंट नीचे की तरफ आना चाहिए। ये पॉइंट नीचे की तरफ कहाँ दिख रहा है आपको? तो बी और सी दोनों में दिख रहा है। आप सोचेंगे क्वेश्चन गलत है, लेकिन नहीं, यहाँ पे लाइन ऐसे, यहाँ पे लाइन ऐसे, तो ये लाइन ऐसे थी, ये लाइन ऐसे, ये ऐसे, तो ये ऐसे होनी चाहिए, तब जाके ये पैटर्न बनेगा सी। उसके बाद तिरपन नंबर देखें आप, इसमें आपको ये पूरा पैराग्राफ पढ़ना है और गिवन क्वेश्चन का उत्तर देना है। आप ये सोचेंगे हिंदी कहाँ से आ गई, तो यहाँ पे ये लास्ट में ये जो कंक्लूजन देख रहे हैं आप, ये गिवन है, और ये सच है नहीं है, शायद सच है, शायद सच नहीं है, या फिर आंकड़े ही नहीं है, ये सब आपको कंक्लूड करके बताना है। तो खाद्य मोर्चे पर और भी बुरी खबरें हैं, यानी कि फूड सेक्टर से अच्छी खबर नहीं मिली है। ऐसा लग रहा है कि इस समय जो खरीफ सीजन चल रहा है, नौ मिलियन टन की इसमें कमी आ जाएगी और पिछली बार की कंपेरिजन में ये पाँच मिलियन कम होगा। चावल की खरीद पर इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश में बारिश हुई है, जबकि पंजाब वर्षा पर कम निर्भर है, इसलिए उधर इतना फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन फिर भी चावल के मामले में कमी देखने को मिलेगी और इससे भी बुरी न्यूज़ भविष्य में और भी आ सकती है। अब सवाल क्या पूछ रहे हैं, रेबीज का पता लगाने के लिए पश्चिमी देशों में अच्छी तरह से सुसज्जित प्रयोगशाला परीक्षण है या नहीं? तो बात किसकी हो रही है और पूछ क्या रहे हैं, तो डेटा अपर्याप्त है। बी इंग्लिश मीडियम वाले एस्पिरेंट्स यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा पढ़ें और उसके बाद इस क्वेश्चन का आंसर करें अगर आप करना चाहें तो। उसके बाद चौवन नंबर में बिहार में प्राथमिक शिक्षा का बुरा हाल है, सेम टाइप का क्वेश्चन ये भी है। पचास परसेंट से ज़्यादा यानी आधे ज़्यादा स्कूलों में जितने भी बच्चे हैं वो क्लासरूम में पढ़ते नहीं हैं, मतलब उनकी क्लासें खुले ग्राउंड में चलती हैं। निम्न आय वर्ग के माता पिता यानी कि जो गरीब घर के बच्चे हैं, छः मिलियन से अधिक, वो स्कूल जाने का मौका ही नहीं पा पाते हैं। तिरसठ हज़ार प्राथमिक विश्वविद्यालयों कक्षा एक से लेकर पाँच तक के जो स्कूल होते हैं उसमें इसका एक परसेंट यानी छः सौ तीस भी नहीं मिल पाए हैं, जहाँ पे फर्नीचर, टॉयलेट, पीने का पानी और ग्राउंड ये सब हों। इस वित्तीय वर्ष में इतने नए शिक्षक लाए गए हैं जिनमें से इतनी महिलाएं हैं, लेकिन इसके बावजूद भी इस समय कुल इतने एक से लेकर पाँच तक के स्कूल हैं जिसमें कम से कम दो शिक्षक हैं।
तो हर एक स्कूल में कम से कम दो टीचर जरूर हैं। और ये जो सवाल पूछा हुआ है, बिहार के अधिकांश प्राथमिक विद्यालयों की कक्षा अपर्याप्त है, तो कक्षाएँ अपर्याप्त हैं, इसके मायने ये हुए कि स्टूडेंट इतने ज़्यादा हैं कि क्लासें सारी भर चुकी हैं, जबकि यहाँ पे क्लासें ही नहीं हैं, नहीं तो ग्राउंड में ना बच्चे पढ़ रहे होते। तो ये चीज़ तो गलत है, और अगर आंकड़े मिल जाते तब कंफर्म कर देते हम, तो इसलिए आंकड़े अपर्याप्त हैं, यानी कि हम ये कह नहीं पाएंगे कि सही है या गलत। ए। उसके बाद पचपन देखिए, कोडिंग एंड डिकोडिंग पूछा हुआ है, लेकिन क्वेश्चन है डेटा सफिशिएंसी का। प्रोडक्ट को किस प्रकार लिखा जाएगा? ए I triple E को बी जे ट्रिपल एफ लिखा जाता है, ए के बाद बी, आई के बाद जे और ई के बाद एफ। तो यहाँ भी सेम चीज़ कर देंगे, अगला लेटर उठा लेंगे तो आंसर मिल जाएगा। दूसरे में देखते हैं जिप्सी का मतलब ये है, तो जी के पहले एफ, वाई के पहले एक्स, पी के पहले ओ और एस के पहले आर। तो यहाँ पे सब में माइनस वन हो रहा है, तो आंसर अगर आप निकालने पे आ गए तो इससे भी निकाल लेंगे और इससे भी, इसलिए या तो आप इसको उठा लें या फिर इसको उठा लें, आंसर तो आना ही आना है। इसलिए फर्स्ट और सेकंड अलग अलग आंसर आपको दे देंगे, पर्याप्त है ये ए। ये सेम क्वेश्चन आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। अब उसके बाद छप्पन नंबर है कि यहाँ पे आपको लॉजिकल ऑर्डर ढूंढना है, तो सबसे पहले यहाँ पे कोई आएगा, उसके बाद अपना इंट्रोडक्शन देगा, तो तीन के बाद पाँच, इंट्रोडक्शन देने के बाद वो पीपीटी के थ्रू अपना प्रेजेंटेशन देगा, प्रेजेंटेशन देने के बाद उस पर डिस्कशन चलेगा, जिसके बाद सजेशन दिए जाएंगे, तो three five one four two C. फिर सत्तावन नंबर में ये वर्ड जो आपके सामने दिख रहे हैं, इसमें डिक्शनरी ऑर्डर लगाने के बाद बीच का बताना है, यानी पाँच हैं तो तीसरे नंबर का बताना है कुल मिला के। ये क्यू यू ए ये पहले आ जाएगा, ये क्यू यू ए आर ये एल है, तो ये फर्स्ट ये second, Q U I Q U I Q U E, तो ई पहले आएगा, तो तीन पे कौन मिल गया, क्वीन, वही बीच में आ जाएगा, बाकी चौथे पांचवें पे कोई भी आए तो डी। उसके बाद नेक्स्ट है अट्ठावन नंबर, यहाँ पे ये चीज़ आपको किस ऑप्शन में मिलेगी, इधर नहीं मिलेगी, लाइन ही नहीं सीधी है, इधर नहीं मिलेगी, ये पूरा क्लोज है, इधर नहीं मिलेगी, लाइन ही सीधी नहीं है, तो ये हो गया। बाकी आप अगर बनाना चाहें तो कुछ इस तरीके से बना सकते थे। उसके बाद उनसठ नंबर देखें आप, तो क्लैप प्लैक का मतलब फिल्मी हॉलीडे और ये हॉलीडे बीच, तो ये हॉलीडे कॉमन मिला, यहाँ प्लैक कॉमन मिला, तो प्लैक का मतलब हुआ हॉलीडे। अब उसके बाद ये हॉलीडे बीच, ये बीच परफॉर्म, ये प्लैक रिक, ये रिक रम, तो रिक का मतलब हुआ बीच, ये बीच परफॉर्म, ये परफॉर्म फिल्मी, ये रिक रम और रम के लिए, तो यहाँ पे रम का मतलब हुआ परफॉर्म। अब यहाँ पे परफॉर्म एथलेटिक्स ढूंढा है, तो परफॉर्म में ये हमें रम कंफर्म चाहिए, तो जहाँ पे रम नहीं मिला वो ऑप्शन चला जाएगा। अब ये रम इधर भी है इधर भी है, अब दोनों में किसको ढूंढें, तो प्लैक अगर आपको चाहिए तो आपके वर्ड में हॉलीडे शामिल होना चाहिए, जबकि यहाँ पे हॉलीडे की जगह एथलेटिक्स है, तो हॉलीडे को रिप्रेजेंट करने वाला कोड प्लैक नहीं आ पाएगा और बी ऑप्शन सही हो जाएगा। उसके बाद साठ नंबर देखें आप, आपके पास एक घड़ी है, वो नून पे यानी कि दिन के बारह बजे ट्वेल्व पी एम, ये एकदम सही थी, लेकिन हर तीस मिनट में, सॉरी हर एक घंटे में वो तीस तीस मिनट लेट होती जा रही थी। इस समय इसमें चार बज रहे हैं, इस समय इसमें चार बज रहे हैं, इसका मतलब क्या हुआ, इस घड़ी ने अपने हिसाब से चार घंटे कंप्लीट किए, लेकिन चूंकि ये हर एक घंटे में आधे घंटे लेट हो रही थी, इसलिए इसके हिसाब के जो चार घंटे हैं वो वास्तव में आठ घंटे हैं। यानी ये भले ही चार बजा रही हो, लेकिन इस समय टाइम हो रहा है एट पी एम, शाम के आठ बज रहे हैं। और इसके बारे में एक बयान ये दिया गया है कि ये पाँच घंटे पहले बंद हो गई थी, यानी आठ बजा के बंद हो गई। और अगर हम इस समय कह रहे हैं कि ये घड़ी पाँच घंटे पहले बंद हो चुकी है, तो इसके मायने ये हुए कि हम इससे पाँच घंटे आगे खड़े हैं, हम एक ए एम पे खड़े हैं। और हमसे पूछा भी यही है कि समय समय क्या हो रहा है, वन ए एम डी। इसके बाद इकसठ नंबर देखें आप, यहाँ पे एट के बाद वन है, तो वन का मतलब है इंटू, तो एट इंटू। उसके बाद है ट्वेल्व, फिर है विल, तो विल का मतलब हुआ प्लस, फिर है यू, यू का मतलब हुआ डिवाइड बाई, उसके बाद कम, कम का मतलब है माइनस।
तो eight into twelve plus sixteen divide by two minus ten, यही एक्सप्रेशन जब सॉल्व होगा तो छियानवे आठ एक सौ चार में दस गया तो चौरानवे बचेगा ए। उसके बाद बासठ नंबर में इसकी वाटर इमेज आपको ढूंढनी है, यानी ये ट्राइंगल पूरा ऐसे हो जाएगा और ये जो ऐसे लाइन है ये रहेगी इसी तरफ, ऐसे हो जाएगी लेकिन, और ये जो ऊपर एरो है ये ऐसे नीचे जाएगी और ये पूरा का पूरा फिगर रहेगा इधर ही, इधर नहीं भागेगा, ये ऐसे नीचे गई। उसके बाद में ये जो ऐसे है ये ऊपर जाके ऐसे हो जाएगा और ये जो काला वाला है ये ऊपर चला जाएगा, ये देख रहे हैं आप, ये काला वाला, और ये जो सफ़ेद वाला ये नीचे आएगा, जबकि यहाँ पे ये एज इट इज शो कर रहा है, तो इस वजह से ये भी हट जाएगा, बी यहाँ से सही हो जाएगा। उसके बाद 63 देखें आप, तो यहाँ पे इंटू एज इट इज़ नहीं लेना, इंटू का मतलब है यहाँ पे डिवाइड बाई, तो 48 डिवाइड बाई 6, और ये डिवाइड बाई का मतलब है इंटू एट फोर ज़ा थर्टी टू बी। उसके बाद चौंसठ देखें आप, इस तरीके के क्वेश्चन फर्स्ट शिफ्ट में भी आए थे। आपकी नौकरानी ने आपको अपनी बेटी की शादी में इन्वाइट किया है तो आप क्या करेंगे? वैसे तो सबकी अपनी अपनी थिंकिंग है, लेकिन आदर्श व्यक्ति करता क्या है? वो नम्र होकर उसका इन्विटेशन स्वीकार करेगा, गिफ्ट खरीदने जाएगा और उसकी शादी में कहेगा कुछ चाहिए हो तो बता देना, हेल्प ए। उसके बाद यहाँ पे आप सेम क्वेश्चन को इंग्लिश मीडियम में भी देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट है उसी टाइप का, आप एक कंपनी में मैनेजर हैं और आपका सबॉर्डिनेट ठीक से काम नहीं कर रहा है, तो मैनेजर के रूप में आप क्या करेंगे? तो वैसे तो अलग अलग मैनेजर अलग अलग टाइप के होते हैं, लेकिन आपको करना क्या चाहिए आइडियली, आपको उससे बात करके उसकी समस्या जानने की कोशिश करनी चाहिए, डी। ये देखें आप सेम क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में। छियासठ नंबर भी कोडिंग एंड डिकोडिंग है, लेकिन इसको बनाया बहुत क्रिएटिव तरीके से गया है। कुछ बच्चे इन्वॉल्व कर लिए गए हैं और एक खेल खेल रहे हैं वो, और उसके चार नियम है। पहला नियम यह है कि D two H nine A one D four take your shoes out, दूसरा है B two A one C one A four, तो यहाँ पे ए वन कॉमन है तो ए वन उठा लीजिए आप। पहले था टेक योर शूज आउट, अब की है टेक इंस्टेंट राइट टर्न, तो ए वन का मतलब हुआ टेक, पहली चीज़ तो हमें ये क्लियर हो गई। फिर है C three P one D two C one jump on your turn, और B two D four K two C three jump out instant again. तो पहले वाले में क्या दे रखा था, B two A one C one A four take instant right turn, और यहाँ पे है जंप ऑन योर टर्न, और यहाँ C three P one D two C one, तो इधर जो सी वन है इसके साथ ही कॉमन निकल गया, तो सी वन का मतलब हुआ टर्न। और लास्ट वाला था जंप आउट इंस्टेंट अगेन, और टेक इंस्टेंट राइट टर्न हम देख ही चुके थे, B two D four K two C three, B two A one, उसके बाद ये सब है, तो बी टू यहाँ से कॉमन हुआ, ये इंस्टेंट के लिए हम लोगों ने यूज़ कर लिया। हमें किसका कोड बताना है, टेक राइट मूव, तो टेक में ए वन आना चाहिए, राइट मूव। अब यहाँ पे राइट के लिए ए फोर यहाँ आ रहा है, जरूरी नहीं है ए फोर हो जाए, कुछ और भी हो सकता है, लेकिन ए वन कन्फर्म है, और और यहाँ से देखिए कन्फर्म हो गया, बी टू किसी और के लिए अभी अभी यूज़ कर चुके थे, ए वन भी, सी वन भी, और ए फोर किसके लिए यूज़ हो गया, राइट के लिए। तो आपको ए वन के बाद ए फोर चाहिए, बीच में कुछ और आ जाए वो पता नहीं। तो ए वन के बाद ए फोर यहाँ नहीं दिख रहा, ए फोर पहले आ गया। एच नाइन हम ले नहीं पाएंगे क्योंकि एच नाइन आपका होना चाहिए किसके लिए, टेक योर शूज़ आउट, जबकि यहाँ पे शूज़ और आउट तो है ही नहीं, तो ये भी चला गया। उसके बाद हम पी वन भी नहीं ले पाएंगे क्योंकि पी वन में कहीं ना कहीं टर्न इन्वॉल्व है, टर्न जबकि है नहीं, तो बस डी यहाँ से सही हो गया। उसके बाद सिक्सटी सेवन देखिए, यहाँ पे एक प्रॉब्लम है नीचे, उसका डिसीजन लेना है। एक्स और वाई दो नेचुरल नंबर है, उसका प्रोडक्ट निकालना है, यानी एक्स इंटू वाई क्या होगा बताइए। क्या क्या कंडीशन है, एक्स और वाई का एलसीएम इकहत्तर है, तो अगर प्रोडक्ट चाहिए तो एलसीएम के साथ एचसीएफ भी पता होना चाहिए, नहीं मिल पाएगा इसे। एक्स और वाई अलग अलग नंबर हैं, उससे समस्या सॉल्व तो नहीं होगी। एक्स और वाई मल्टीपल है पंद्रह के, तो पंद्रह के मल्टीपल हैं दोनों नंबर, और एलसीएम इकहत्तर आ रहा है, ये संभव ही नहीं है चीज़, तो इसका मतलब ये हुआ कि प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व ही नहीं हो पाएगी, डी। उसके बाद अड़सठ नंबर हमारे सामने है, स्टेटमेंट है या तो ट्रेन लेट है या पटरी से उतर गई है, दो में से एक चीज़ तो सही है। तो यहाँ पे तार्किक जोड़ी ढूंढना है, ट्रेन पटरी पटरी से उतर गई है, ट्रेन लेट है, सी के साथ ए हो सकता है या डी के साथ बी हो सकता है, ट्रेन पटरी से नहीं उतर रही है और वो लेट नहीं है। लेकिन डी बी के साथ समस्या ये है कि ट्रेन पटरी से भी नहीं उतरी है और लेट भी नहीं है, तो दोनों एक साथ गलत हो जाएंगे, जबकि कोई ना कोई तो सही होना ही है, इसीलिए ट्रेन इज डिरेल्ड और ट्रेन इज लेट ये एक साथ लेना पड़ेगा। अब यहाँ पे आठ लोग हैं, P Q R S T U V W, तो उनके नाम दे दिए, देख रहे हैं आप क्रिएटिविटी, आठ लोग हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और सब ऐसे अंदर देख रहे हैं कुछ इस तरीके से। इससे हमें फ़ायदा ये होता है कि हम राइट और लेफ्ट आसानी से जज कर पाते हैं। विवेक क्वीन के दाएं से तीसरा है, तो ये क्वीन है, इसका दायां हिस्सा इस तरफ होगा कुछ ऐसे, ये वन टू थ्री, ये विवेक हो जाएगा, और यही विवेक रोहन के बाएं से दूसरा है, तो रोहन को अगर हम इधर ले लें, नहीं नहीं रोहन इधर नहीं ले पाएंगे, इसका राइट ये है, लेकिन हमें क्वीन को देखना ही नहीं है, हमें विवेक की बात करनी है ना। तो रोहन इधर है और उसका लेफ्ट इधर है, और रोहन के बाएं से दूसरा, तो बाएं से पहला ये, दूसरा ये, ये विवेक मिल गया, ये कंडीशन अपनी फुलफिल हो गई। क्वीन टीना के बाएं से दूसरे स्थान पर है, तो टीना अगर इधर ले लें तो बाएं से पहला ये, दूसरा ये, तो क्वीन जो है वो टीना के बाएं से दूसरे हो गई, और रोहन सॉरी सुरेश के ठीक दाएं हैं, क्वीन जो है वो किसके ठीक दाएं हैं, तो सुरेश के, तो सुरेश ये हो गया और इसका राइट साइड ये हो गया, ये क्वीन हमने फिट कर दी हुई है। अब ये जो उमंग है ये क्वीन और टीना के बीच है, तो ये क्वीन ये टीना ये उमंग हो गया। पूजा रोहन के बाएं नहीं है, तो पूजा इधर नहीं हो सकती क्योंकि ये रोहन का बाएं है, तो पूजा इधर हो जाएगी, तो P Q R S T U V ये डब्ल्यू हो गया, ठीक। अब यहाँ पे विला के ठीक दाएं कौन बैठा है, तो ये विला है, इसके ठीक दाएं ये रोहन बैठा है, बी। और ये रहा इसी क्वेश्चन का इंग्लिश मीडियम वाला पार्ट। अब उसके बाद ये सेवेंटी नंबर देखिए, फिर से सर्कुलर अरेंजमेंट का सवाल, पहली शिफ्ट में सर्कुलर अरेंजमेंट वाला एक ही आया था शायद। तो ये यहाँ पे सर्कल कुल मिला के आठ लोग हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और सब अंदर ही देख रहे हैं कुछ इस प्रकार से। इससे हमें राइट लेफ्ट लेने में आसानी हो जाती है, अगर सब बाहर देख रहे होते तो राइट लेफ्ट के मायने अलग हो जाते। खैर, परेश जो है वो तुषार के दाएं से दूसरे स्थान पर है, जो रमेश और वरुण का पड़ोसी है। तो सबसे पहले अपने पास तुषार है कुछ इस प्रकार से, और तुषार जो है ये जो तुषार के लिए यूज हुआ है ध्यान रखिएगा, तुषार रमेश और वरुण का पड़ोसी है। तो इधर रमेश या वरुण में से कोई एक आ सकता है, इधर रमेश या वरुण में से कोई एक आ सकता है।
और ये जो तुषार है इसके दाएं से दूसरे, तुषार की राइट साइड ये है, ये पहला, ये दूसरा, यहाँ कौन बैठा है तो परेश बैठा है, ये फुलफिल हो गई। सुरेश पर, परेश का पड़ोसी नहीं है, ये परेश है, इसके बगल में सुरेश नहीं बैठेगा, सुरेश के लिए इधर बैठना मना है, इन तीनों में से कहीं बैठेगा वो। वरुण उमेश का पड़ोसी है, तो वरुण को अगर हम यहाँ बैठालते हैं तो वरुण किसी भी हालत में उमेश के बगल में नहीं बैठ पाएगा, जबकि थर्ड स्टेटमेंट में साफ साफ ही बोला गया है कि वरुण के लिए उमेश के बगल में बैठना बहुत जरूरी है। और यहाँ पे अगर वरुण को बैठा दिया तो इधर पहले से ही कोई बैठा है, इधर पहले से ही कोई बैठा है, उमेश नहीं बैठ पाएगा, यानी कि वरुण यहाँ फिक्स हो चुका है और रमेश यहाँ फिक्स हो चुका है, वरुण के बगल में ये उमेश फिक्स हो चुका है। तो अभी के लिए एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच लोग फिक्स हो चुके हैं, तीन बाकी हैं। और सुरेश यहाँ बैठ नहीं पाएगा, तो सुरेश या तो इधर आएगा या फिर इधर आएगा। अब उसके बाद कंडीशन ये दी है कि कासिम सुरेश और वसीम के बीच में नहीं है, यानी कि सुरेश को यहाँ बैठना है, तभी तो उसके और किसी और के बीच में कोई और आएगा। सुरेश इधर है, कोई और इधर है, तो इन दोनों के बीच में कोई आना चाहिए, लेकिन सुरेश और वसीम के बीच में कासिम नहीं है, कासिम बीच में नहीं आएगा, इसका मतलब कासिम किनारे आएगा, यहाँ पे वसीम हो जाएगा। ऐसा हम कर सकते हैं क्योंकि कंडीशन सारी हम भर चुके हैं, अब हमारे पास पॉसिबिलिटी है, बस आप चाहें तो ये काम ना करें, फालतू की देर लगेगी और कुछ नहीं। वसीम उमेश और सुरेश के बीच में नहीं है, तो उमेश और सुरेश के बीच में गैप ही नहीं है, तो वसीम कहाँ से आएगा? ये कंडीशन भी अपनी मीट हो गई। कौन सा सही है? कासिम वसीम के तत्काल बाईं ओर है, तो ये वसीम है, ये उसकी लेफ्ट साइड है और यहाँ कासिम मिल गया, तो बस यही सही है, बाकी आप वेरीफाई कर लीजिए, कुछ सही नहीं मिलेगा। ए। इसके बाद डिस्टेंस एंड डायरेक्शन से सवाल है इकहत्तर नंबर। ए जो है बी के तीस मीटर ईस्ट पे है, ये बी है, इसके तीस मीटर, सॉरी ये तो वेस्ट हो गया, ये बी है, इसके तीस मीटर ईस्ट पे ए हो गया। सी जो है वो दस मीटर साउथ है पॉइंट ए के, यानी ए से दस मीटर साउथ जाएंगे तो सी मिलेगा। डी जो है सी के पंद्रह मीटर वेस्ट पे है, तो सी के ये पंद्रह मीटर वेस्ट पे कौन मिल गया आपको? डी। इस तरीके से ये मिल गया। अब आगे देखते हैं, पॉइंट ई जो है वो डी और एफ के बीच में है, तो डी के सापेक्ष एफ कहाँ है हमको पता नहीं, यानी डी से हम कहाँ जाएं एफ को ढूंढने हमको नहीं मालूम। साथ में डी ई एफ एक स्ट्रेट लाइन बना रहे हैं, तो फिर वही जब एफ नहीं पता है तो इसको एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। डी ई एफ की लेंथ बीस है, इसको भी होल्ड पे रखना पड़ेगा। एफ जो है डी के नॉर्थ पे है, बस बन गई बात। अब यहाँ से ये पता चल गया कि डी से जाना कहाँ है, तो डी से एफ आपको जाना है नॉर्थ पे, और डी ई एफ आपका बीस है, ये दस और ये दस, बीस, ये ई ये एफ, ये टोटल बीस हो गया, ये दस है, ये दस है और ये पंद्रह है, आपको वैसे लग नहीं रहा है लेकिन है पंद्रह ही। अब आगे है जी जो है एफ के ईस्ट में पंद्रह मीटर है, ये एफ ये उसका ईस्ट और ये डिस्टेंस पंद्रह मीटर, ये जी। अब आप ये बताइए कि ए के हिसाब से जी कहाँ है और कितनी दूर, तो जी उसके ऐसे नॉर्थ में है दस मीटर, तो टेन मीटर नॉर्थ ए। अब उसके बाद बहत्तर नंबर में डिस्टेंस और डायरेक्शन और साथ में कोडिंग एंड डिकोडिंग को मिक्स कर दिया, तो कोड का मतलब हम बाद में ढूंढेंगे, पहले डायरेक्शन वाले क्वेश्चन पे चलते हैं।
एक आदमी है, एक्स पॉइंट से चलना शुरू करता है ईस्ट की तरफ, ये एक्स पॉइंट है, ईस्ट की तरफ चलना शुरू करता है, 20 मीटर जाने के बाद में ऐसे जा रहे थे आप, राइट मारेंगे ऐसे आएंगे, फिर 20 मीटर जाता है, अब यहाँ से लेफ्ट, आप ऐसे आ रहे थे, लेफ्ट मारेंगे तो ऐसे ही तो जाएंगे, खुद को इमेजिन करिए ऐसे आ रहे हैं, लेफ्ट मारेंगे ऐसे, ये 15 मीटर। अब इसके बाद ऐसे जा रहे थे, राइट मारेंगे कहाँ जाएंगे, ऐसे ही तो जाएंगे, 15 मीटर। अब इसके बाद आप कहाँ मुँह करे हुए हैं, साउथ में ना, तो साउथ का मतलब क्या है ये बताइए, देख रहे हैं आप क्रिएटिविटी, ऐसे क्वेश्चन बनाए जाने चाहिए। तो साउथ ढूंढना है आपको। अब जैसे ये तो साउथ दे ही रखा है, हम लोग ये समझ रहे थे कि यहाँ से हमको साउथ निकालना पड़ेगा, तो साउथ का मतलब है ये वाला सिंबल बी। अब उसके बाद 73 नंबर में, वैसे तो आ, क्वेश्चन में ब्लड रिलेशन वाला सवाल पूछा हुआ है, लेकिन ये है आपका डेटा सफिशिएंसी से, इसमें बस ये जानना है कि आंसर मिलेगा या नहीं, क्या आंसर होगा ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं रह जाता है। जैसे कि ये जे पी का कौन लगता है, आप बताने नहीं जाएंगे, आपको बस ये जज करना है कि जे पी का कौन है, ये बताने की पॉसिबिलिटी बन रही है या नहीं। तो पहला स्टेटमेंट, एम जो है वो पी का भाई है और टी पी की बहन है, तो जे की जब बात ही नहीं हो रही तो रिलेशन कैसे निकलेगा, इससे नहीं होगा। तो जहां पे लिखा हुआ है एक अकेला पर्याप्त है, वो वाली पॉसिबिलिटी हटा दीजिए, या तो वन या तो टू पर्याप्त है, मतलब ये कहना चाह रहे हैं कि वन भी पर्याप्त है अकेले, तो ये भी हटा दीजिए। उसके बाद पी की माँ की शादी जे के पति से हुई है, तो देख रहे हैं आप कैसी बात कर रहे हैं कि किसी के पति से किसी की शादी हो गई तो कुछ ना कुछ तो रिलेशन निकल ही आएगा, और निकालना जरूरी भी नहीं है, बस ये हमें पता चल चुका है कि पॉसिबिलिटी बन रही है निकलने की, तो दूसरा अकेला पर्याप्त है, बी को टिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। अब सेम क्वेश्चन आप इंग्लिश मीडियम में देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके। अब उसके बाद ये 74 नंबर में ये सीरीज कंप्लीट करनी है नॉन वर्बल वाली, तो यहाँ पे ये चीज़ ऐसे गई फिर ऐसे आ गई, तो ये चीज़ ऐसे है तो ये नीचे आनी चाहिए। ऐसे भी नहीं समझ में आया तो इनको, इनको ध्यान से देखिए, इसे और इसे, ये चीज़ ऐसे सीधी है, अब ये ऐसे ऊपर चली गई, फिर ये चीज़ ऐसे जब सीधी थी तो ये एकदम नीचे आनी चाहिए, ये पोर्शन जो है एकदम नीचे साइड आना चाहिए, इधर मिलेगा इधर मिलेगा, लेकिन यहाँ दोनों ही एकदम सीधे हैं, जबकि एक चीज़ तो टेढ़ी होनी चाहिए, तो बाय डिफॉल्ट 5 वाला ऑप्शन डी सही है। फिर 75 में जिस तरीके से एयरक्राफ्ट का संबंध ट्रांसपोर्ट से है, तो हवाई जहाज जो है ट्रांसपोर्टेशन का मीडियम है, तो न्यूज़पेपर मीडिया से रिलेटेड है, ए। हवाई जहाज परिवहन से रिलेटेड है तो समाचार पत्र मीडिया से है, सिंपल है। उसके बाद ये 76 नंबर देखिए, डेटा सफिशिएंसी का है, क्वेश्चन में भले ही पूछा जा रहा हो ब्लड रिलेशन के बारे में। तो सवाल है कि एक चित्र है और उसमें किसी व्यक्ति को दिखाया जा रहा है और वो व्यक्ति जिग्नेश का कौन लगता है ये बताइए। पहला स्टेटमेंट कि उस चित्र की ओर इशारा करते हुए जिग्नेश ने कमेंट किया कि वह मेरी माँ के इकलौते पोते यानी मेरे इकलौते बेटे, मेरे इकलौते बेटे का पिता यानी स्वयं मैं, इससे आंसर निकल रहा है। जिग्नेश अपने माता पिता की इकलौती संतान है, इससे नहीं पता चलेगा, चित्र के बारे में तो कोई बात ही नहीं हुई है। फिर उसके बाद उस चित्र की ओर इशारा करते हुए कहा कि वह मेरे पिता का इकलौता दामाद है, तो इससे भी निकल आएगा। अब फर्स्ट और थर्ड, या तो फर्स्ट या तो थर्ड से निकल रहा है, लेकिन वो कोई ऑप्शन में है नहीं, केवल वन भी अपने आप में पर्याप्त है, तो ये भी सही ऑप्शन है सी। ये सेम क्वेश्चन जो है इसे आप इंग्लिश मीडियम में कुछ इस तरीके से देख सकते हैं। उसके बाद 77 भी पैराग्राफ बेस्ड है और इसमें कहा यह जा रहा है कि इसमें जो कुछ भी जानकारी दी गई है तो इसको झुठलाने के लिए यानी उपरोक्त गद्यांश में तर्क को कमजोर करने के लिए कौन-कौन से स्टेटमेंट सफिशिएंट होंगे, यानी किनकी सहायता से इस पर्टिकुलर चीज़ को झुठलाया जा सकता है या कमजोर किया जा सकता है कम से कम। तो शिपिंग का कारोबार काफ़ी गंदा है, पोल्यूशन से भरा है, क्योंकि शिपिंग के थ्रू जो भारी ईंधन तेल होते हैं, सल्फर का उत्सर्जन होता है, nitrogen oxide N O two N O three का होता है। यूरोपियन यूनियन ने एक रिसर्च किया जिसके हिसाब से अगर यथास्थिति बनी रही, स्टेटस को मेंटेन रहा, तो 2050 तक टोटल उत्सर्जन 17% हो सकता है।
तो इस चीज़ को झुटलाने के लिए सबसे पहली चीज़ जो हमारे पास दलील है वो क्या है कि शिपिंग से वर्ल्ड का जितना भी टोटल कार्बन उत्सर्जन होता है वो सिर्फ 1.2 परसेंट है। ये आंकड़ा अगर किसी ने प्रूफ के साथ दे दिया तो ये वाली बात झुटला दी जाएगी 17 परसेंट वाली, ये तो सही है। फिर है कि 2020 में कम सल्फर वाले ईंधन तेल, तो क्या इसकी बात ऊपर हो रही है कि कौन से ईंधन तेल लगते हैं कौन से नहीं लगते हैं, और इसकी मांग हो भी जाएगी तो भी क्या मतलब, ये गलत हो गया। उसके बाद तीसरा देखिए, शिपिंग के लिए संयुक्त राष्ट्र एजेंसी अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन ने कुछ नए नियम बनाए हैं जिनके हिसाब से जितने भी जहाज़ के ओनर हैं, जिनके जहाज़ समुद्र के ऊपर चल रहे हैं, उन्होंने गंदे पानी को साफ करने के लिए डिवाइसेस लगाई हुई हैं जिनके इनपुट पे गंदा पानी आता है और आउटपुट पे वो नहीं आ पाता है। तो ये अगर किसी ने प्रूफ के साथ दलील दे दी तो ये पॉल्यूशन के आंकड़े थोड़े कमज़ोर पड़ जाएंगे। तो वन एंड थ्री से इसको कमज़ोर किया जा सकता है, ए। उसके बाद देखिए अठहत्तर नंबर, अपने व्यवसाय का विस्तार करने वाले आ, का मूल सिद्धांत यह है कि केवल उत्पादन पर ध्यान केंद्रित करने के बजाय सर्विसेज पर फोकस करना चाहिए। तो ये जो पैराग्राफ है किस चीज़ को डिस्क्राइब कर रहा है, तो ओवरऑल पैराग्राफ से आपको एक ही थीम नज़र आती है कि आप सिर्फ प्रोडक्शन करने के बजाय सर्विसेज पर भी ध्यान दो। तो यहाँ पे focus on service not on production, ये सही है। उसके बाद उन्यासी नंबर आप देखिए, तीन से चार बजे के बीच का समय हो रहा है और घंटे और मिनट की सुई के बीच में अट्ठारह मिनट का गैप है। इस समय क्या बज रहा है, तो देखिए जब तीन बज रहा होता है तो पंद्रह मिनट का गैप होता है कुछ इस तरीके से, लेकिन ये घड़ी ऐसे तो चलती नहीं है उल्टी, घड़ी हमेशा ऐसे चलती है। तो यहाँ से पंद्रह से अठारह मिनट का गैप कैसे अटेन किया जा सकता है? आप सोचेंगे आगे बढ़ा दो, नहीं भाई, अगर ये सुई ऐसे आ गई तो मिनट का गैप भी कम होता जाएगा ना, और अगर दोनों सुई एक के ऊपर एक हो गई तो जीरो हो जाएगा गैप, लेकिन गैप तो अठारह का चाहिए, तो ये मिनट की सुई फिर से आगे आनी चाहिए। तो ये पंद्रह मिनट कवर करने के बाद अठारह मिनट और आगे जाना पड़ेगा, तो टोटल तैंतीस मिनट आगे जाना पड़ेगा अप्रॉक्सीमेटली। लेकिन एग्जैक्टली कितना, इन टू में बारह बटे ग्यारह। ये चीज़ कब समझ में आएगी, जब आप यूपीपीसीएस सीसैट का PAPA वीडियो देखेंगे। और पेड में अगर आप आते हैं तो आपको अलग अलग चैप्टर के वीडियो भी मिलते हैं Reasoning वाले MATERIAL में। तो ये छत्तीस हो गया, ग्यारह तिहाई तैंतीस, बारह तिहाई छत्तीस, तो तीन बज के छत्तीस मिनट हो रहा होगा, यानी कि डी। अब इसके बाद कैलेंडर का एक सवाल है, एग्जैक्ट डे बताने वाला, अब आने लगे हैं वापस से, फर्स्ट शिफ्ट में भी ऐसा ही एक आया था। इक्कीस सितंबर सन सत्तासी, तो इक्कीस नौ सत्तासी, इक्कीस एज इट इज़, नौ नहीं लिखेंगे एज इट इज़, उसका कोड लिखना होता है महीने का, जीरो तैंतीस, जीरो पैंतीस, छः सौ चौदह, छः सौ पच्चीस, जनवरी से लेकर पूरा दिसंबर तक। तो ये दिसंबर, ये अक्टूबर, ये नवंबर, ये सितंबर। लेकिन वैसे इसमें थोड़ा गड़बड़ा गया, जीरो तैंतीस, छः सौ चौदह, छः सौ पच्चीस, जीरो पैंतीस होता है। ये दिसंबर, नवंबर, अक्टूबर, ये सितंबर, तो सितंबर का है फाइव। उसके बाद उन्नीस सौ सत्तासी, तो उन्नीस सौ का अलग मामला चलेगा, सिक्स फोर टू जीरो, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, तो उन्नीस का जीरो। अब सत्तासी एक बार एज इट इज़ और दूसरा चार से जितनी बार भी जा सके वो संख्या, तो चार इक्कीस बार में चौरासी काटेगा, तीन आप इग्नोर कर दीजिए, इक्कीस उतार दीजिए, ये जीरो, ये जीरो। अब ये क्या कर रहे हैं हम, सात से काट के रिमाइंडर लिख रहे हैं, इक्कीस पूरा कट जाता है इसलिए रिमाइंडर जीरो, ये इक्कीस पूरा कटा इसलिए रिमाइंडर जीरो, पाँच खुद ही छोटा है, जीरो खुद ही छोटा है। अब यहाँ पे सेवन ट्वेल्व एट्टी फोर यानी तीन बचेगा, पाँच तीन आठ, सात से काटा तो एक फाइनल रिमाइंडर बचा, एक का मतलब मंडे, बी। अब ये वाला क्वेश्चन इक्यासी आप हिंदी मीडियम में देखिए, इनपुट आउटपुट का सवाल है।
अब यहाँ पे पैटर्न पहचानिए कि स्टेप वन में क्या हुआ, टू में क्या हुआ, थ्री फोर फाइव में क्या हुआ। अब इनपुट की जगह पर अगर ये आ जाए इसके स्थान पर तो कितने स्टेप चलेंगे, लास्ट स्टेप कौन सा होगा बताइए। पैटर्न पर पहचानना बहुत जरूरी है। यहाँ सत्तानवे पिचासी, यहाँ सत्तानवे पिचासी तिरसठ, यानी घटते हुए क्रम में कुल मिला के लिखा जा रहा है। फिर ये, फिर ये, फिर ये पूरा लिख दिया घटते हुए क्रम में। तो एक एक करके घटते हुए क्रम में आप संख्या बढ़ा रहे हो। तो यहाँ पे अगर आप इनपुट इस तरीके से देते हो जीरो तीन इकतीस तिरालीस बाईस ग्यारह जीरो नौ, फर्स्ट स्टेप में क्या हुआ, जो सबसे बड़ी संख्या है वो आ गई, तिरालीस आ गई, बाकी सब एज इट इज उतारना पड़ेगा, जीरो तीन इकतीस बाईस ग्यारह जीरो नौ। फिर दूसरे स्टेप में तिरालीस के बाद जो इससे छोटी है वो आ जाएगी, बाईस सॉरी इकतीस आएगा, फिर जीरो तीन बाईस ग्यारह जीरो नौ ये एज इट इज आएगा, फिर तिरालीस इकतीस, उसके बाद इकतीस से जस्ट छोटी आएगी बाईस जीरो तीन ग्यारह जीरो नौ, ये एज इट इज आएगा। चार स्टेप कंप्लीट हो गए। पांचवें में तिरालीस इकतीस बाईस, बाईस के बाद जस्ट छोटी कौन सी है, ग्यारह जीरो तीन जीरो नौ। वैसे ये पाँच नहीं है, ये तो इनपुट था अपना, ये फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ। अब फिफ्थ स्टेप में, फिफ्थ स्टेप में तिरालीस इकतीस बाईस ग्यारह जीरो नौ और जीरो तीन, ये पूरा अरेंजमेंट फिफ्थ स्टेप में ही बन पाएगा, ठीक। तो लास्ट स्टेप कौन सा हो गया, फिफ्थ वाला बी। उसके बाद बयासी नंबर आप देखिए, यहाँ पे कथन निष्कर्ष स्टेटमेंट कंक्लूजन, इसकी अप्रोच ये होती है कि स्टेटमेंट जैसे ही आप पढ़ें तो उसके बाद अपने आप से कहें कि इसके मायने क्या हुए, चीज़ें आसान हो जाती हैं। अब यहाँ देखिए, कुछ लोग ऐसा बोलते हैं कि जब वो सोने की कोशिश करते हैं तो उनके दिमाग में बुरे विचार आते हैं। इसके मायने क्या हुए कि कुछ लोग ऐसे हैं जिनको बुरे विचार आते हैं और कुछ लोग ऐसे हैं जिनको नहीं भी आते हैं, यानी कि सोते समय बुरे विचार केवल कुछ ही लोगों को दिखाई पड़ते हैं। तो ये सही है, सभी अच्छे विचार सुबह आते हैं, तो सभी अच्छे विचार कब आते हैं कब नहीं, ये टॉपिक से बाहर की बात है, इसको हटा दीजिए। फर्स्ट फॉलो कर रहा है यानी सी, यहाँ से आप इंग्लिश में भी इस क्वेश्चन को देख सकते हैं, फर्स्ट फॉलो कर रहा है। अब इसके बाद तिरासी नंबर में पेपर फोल्डिंग का है, इस तरफ ऐसे पूरा पैक हो गया, फिर पहले ये खुला, उसके बाद ये जो पैक हुआ था ये खुलेगा। तो इसका रूल ये होता है कि जो भी छपा हुआ था खुलने के बाद वो कॉपी हो जाएगा, यानी इस तरीके से बी। अब इसके बाद यहाँ देखिए, इसकी सहायता से जब आप पासा बनाने जाएंगे तब आपसे यहाँ पे पूछा हुआ है कि जो इसके सिमिलर है वो बता दीजिए, यानी कौन सा पासा बनेगा। फर्स्ट शिफ्ट में पूछा था कौन नहीं बनेगा, तो रूल वही है, अल्टरनेट फिगर ढूंढना। जैसे ये है तो इसके बाद ये छूट गया, ये बच गया, तो ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट है, यानी दो ब्लैंक सरफेस जहाँ पे भी नजर आएंगे एक साथ उसी पासे में वो नहीं बन पाएगा। जैसे सी में ये नहीं बनेगा। उसी तरीके से एक ब्लैंक और एक खिड़की, ये खिड़की है, एक ब्लैंक एक खिड़की जहाँ नजर आएंगे वो भी नहीं बनेगा। उसी तरीके से एक रंगीन और एक ऐसे जहाँ नजर आएगा वो नहीं बनेगा। तो बन कौन सा पाएगा सिर्फ। लेकिन डी में भी ये है कि ये खिड़की और ब्लैंक साथ में नजर आ रहा है। अब इसमें ये दो जब ब्लैंक वाले एक साथ आ जाते हैं तब मामला फंस जाता है और ये बन भी सकते हैं। लेकिन एक चीज़ कंफर्म है, ये और ये रंगीन और ऐसे वाला, ये एक साथ जहाँ आएंगे वो तो नहीं बनेगा। तो सी और डी के बनने की पॉसिबिलिटी है। उसके बाद पिचासी देखिए, पांच दोस्त हैं सचिन, कुणाल, मोहित, मोहित, अनुज और रोहन। सचिन कुणाल से छोटा यानी कुणाल सचिन से लंबा है, लेकिन यही सचिन रोहन से बड़ा है।
ये बन गया ऑर्डर। और मोहित सबसे टॉलेस्ट है, यानी इनके बीच में एक और आना चाहिए। अब अनुज कुणाल से तो छोटा है, यानी कुणाल अनुज से बड़ा है, लेकिन यही अनुज जो है सचिन से बड़ा है। तो ऐसा कौन है जो अनुज से तो बड़ा है लेकिन मोहित से छोटा है? तो ऑब्वियसली कुणाल। वो इसलिए क्योंकि यहाँ सीधे सीधे दिया हुआ है कि अनुज कुणाल से छोटा यानी कुणाल बड़ा है और मोहित सबसे बड़ा है, तो जाहिर है कुणाल मोहित से तो छोटा होगा ही। कुणाल सी। उसके बाद छियासी नंबर है, पचास स्टूडेंट की एक क्लास है जिसमें दो सब्जेक्ट के ऊपर बात हो रही है, कंप्यूटर और संस्कृत। ये कंप्यूटर, ये संस्कृत। छब्बीस लोग संस्कृत लेते हैं, तो छब्बीस को संस्कृत के बाहर लिखेंगे क्योंकि ये छब्बीस ऐसे नहीं जो सिर्फ संस्कृत लेते हैं, इनमें से कुछ कंप्यूटर वाले भी हो सकते हैं। ऐसे ही अठारह जो है कंप्यूटर लेते हैं, लेकिन इनमें से कुछ संस्कृत वाले भी हो सकते हैं। दो जो हैं कंप्यूटर संस्कृत दोनों लेते हैं, उन दोनों के बीच में कॉमन ये हिस्सा है, इसलिए उनको यहाँ लिखा। ये पूरा अठारह है जिसमें से दो यहाँ आ चुका है, तो इसमें बाकी का सोलह आ जाएगा। ये पूरा छब्बीस है, दो इधर आ गया, बाकी का चौबीस यहाँ आएगा। अब चौबीस दो छब्बीस सोलह बयालीस ऐसे लोग हैं जो कुछ ना कुछ जरूर लिए हुए हैं, या तो कंप्यूटर या तो संस्कृत या तो दोनों। इसलिए पचास माइनस बयालीस यानी आठ ऐसे हैं जो कुछ भी नहीं लिए हुए हैं, और यही हमसे पूछा भी है बी। फिर सत्तासी नंबर में टेन स्पोर्ट, नियो स्पोर्ट और स्पोर्ट चैनल के बीच में रिलेशन बताइए। तो ये टेन स्पोर्ट, ये नियो स्पोर्ट, आपस में इनका कोई कनेक्शन नहीं है, लेकिन ये दोनों हैं तो स्पोर्ट चैनल ही, इसीलिए ए। उसके बाद अट्ठासी देखें आप, तो यहाँ पे कथन और तर्क यानी स्टेटमेंट आर्ग्यूमेंट। इसमें होता ही है कि एक सवाल आपसे पूछा जाता है और उसमें आपके दो जवाब हो सकते हैं, अगर हाँ तो क्यों और नहीं तो क्यों। तो लॉजिकली कौन सा सही है ये आपको बताना होता है, कुछ भी लॉजिकल नहीं चलता। तो क्या माता पिता को अपनी बेटियों और बेटों दोनों को समान रूप से शिक्षित करना चाहिए या फिर बेटों को एजुकेट करने पर फोकस करना चाहिए ताकि वो घर के वित्तीय मामलों में मदद कर सकें? तो पहला नहीं, और इसलिए नहीं क्योंकि बेटों को शिक्षित बनाने से चीज़ें सही रहती हैं क्योंकि वो बेटियों की तुलना में अधिक बुद्धिमान होते हैं। ऐसा नहीं है, कुछ बेटियां बेटों से बुद्धिमान भी होती हैं, ये गलत है। उसके बाद बेटों को अधिक शिक्षित इसलिए बनाया जाना चाहिए क्योंकि जब बेटियों की शादी हो जाएगी तो वो दूसरी जगह चली जाएंगी, बात तो सही है, इसलिए सेकंड स्ट्रांग है। क्योंकि ऐसा तो नहीं होता ना कि बेटी वहीं रह जाती है, वो जाती दूसरी जगह जरूर है, बाद में भले वापस आ जाएँ, उसके तमाम कारण हो सकते हैं, उस पर हम नहीं आएंगे। तो इसमें केवल दूसरा स्ट्रांग है, ऑप्शन बी, बाकी आप इसे इंग्लिश में भी एक बार देख सकते हैं। उसके बाद नवासी नंबर में है, वरुण का आज बर्थडे है, आज से एक साल बाद वो उस एज का डबल हो जाएगा जितनी उसकी बारह साल पहले थी। तो ऑप्शन से चलते हैं, अगर मान लो अभी वो पच्चीस साल का है तो बारह साल पहले तेरह का रहा होगा, ठीक, और अगले साल वो छब्बीस का होते ही तेरह का डबल हो जाएगा, कंडीशन सेटिस्फाई हो जाएगी, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। उसके बाद नब्बे में आपको ट्राइंगल गिनने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, इस तरीके के फिगर में जितने भी ट्राइंगल शुरू में मिले उसका डबल कर देंगे, आ जाता है, अदरवाइज पूरा गिन लेंगे तो भी यही आएगा। नेक्स्ट है इक्यानवे नंबर, कथन और तर्क, वही स्टेटमेंट और आर्ग्यूमेंट वाला कि हाँ तो क्यों नहीं तो क्यों। क्या नौकरी के लिए सभी सरकारी काम ऑनलाइन होने चाहिए? हाँ, इससे कागजी कार्रवाई कम हो जाएगी और इन्वायरमेंट को बेनिफिट होगा, सही है। ये प्रक्रिया पारदर्शी ट्रांसपेरेंट हो जाएगी और भ्रष्टाचार की पॉसिबिलिटी कम होने लगेगी, ये भी सही है, क्योंकि अभी के लिए अगर आप देखें तो जहाँ पे ऑफलाइन काम होते हैं वहाँ पे फाइल गायब होना, पैसे दे के फाइल को डिले कराना, ये सब होता है जो कि भ्रष्टाचार में आता है, और अगर ऑनलाइन हो जाएगा तो इसकी संभावना खत्म हो जाएगी। फर्स्ट सेकंड दोनों फॉलो कर रहे हैं, डी। उसके बाद बानवे और तिरानवे के लिए इतनी बड़ी पजल हमें सॉल्व करनी है, बिल्कुल भी आसान नहीं है, इसको बिल्कुल समय लेकर आपको सॉल्व करना था। इस वीडियो को पॉज करके आप ये हिंदी वाली इंस्ट्रक्शन पढ़ सकते हैं। अब यहाँ से हम फिगर बनाते हैं, इस तरीके का कुछ फिगर बनेगा, one two three four five six seven eight. जाहिर है सब अंदर की तरफ इस तरीके से देख रहे होंगे।
क्योंकि फेसिंग द सेंटर लिखा हुआ है, सब अंदर की तरफ देख रहे हैं। कुल मिला के आठ लोग हैं एम से लेकर टी तक, और आठ अलग अलग पोस्ट है, manager, company secretary, chairman, president, vice president, group leader, financial adviser, MD, ये सब है। अब कंडीशन देखते हैं, जहाँ पे भी मैनेजिंग डायरेक्टर है, एम उसके थर्ड राइट पे है, तो एमडी अगर हम यहाँ ले लें, इसकी दाहिनी साइड ऑब्वियसली ये होगी फर्स्ट सेकंड थर्ड, यहाँ पे एम बैठ जाएगा आपका। अब उसके बाद मैनेजिंग डायरेक्टर और टी के बीच में केवल दो लोग बैठते हैं, एमडी और ये टी, ये दो लोग बैठ गए। वाइस प्रेसिडेंट और कंपनी सेक्रेटरी एक दूसरे के पड़ोसी होंगे, लेकिन कहाँ बैठा लें किनको किस ऑर्डर में पता नहीं है हमें। एम और टी दोनों वाइस प्रेसिडेंट और कंपनी सेक्रेटरी नहीं है, जाहिर है नहीं है, बताने की जरूरत भी नहीं थी क्योंकि ये वाइस प्रेसिडेंट कंपनी सेक्रेटरी दोनों अगल बगल बैठने हैं, तो अगर ये दोनों हो जाते तो अगल बगल एम और टी कहाँ बैठे हुए हैं, कंडीशन फेल हो जाती। वाइस प्रेसिडेंट मैनेजिंग डायरेक्टर के बगल में नहीं बैठता, तो वाइस प्रेसिडेंट ना इधर आ पाएगा ना इधर। तो एक पॉसिबिलिटी ये है कि वाइस प्रेसिडेंट इधर आ जाए, कंपनी सेक्रेटरी इधर आ जाए। एक पॉसिबिलिटी उधर भी हो सकती है, लेकिन अभी उसको लेंगे नहीं, जब लेना होगा तो आपको बता दिया जाएगा। अब ये जो मैनेजर है ये क्यू के सेकंड लेफ्ट में है, अगर हम क्यू यहाँ दे दें, ये लेफ्ट होगा उसका ऑब्वियसली, ये फर्स्ट ये, ये फर्स्ट ये सेकंड, तो टी इसका मतलब मैनेजर हो गया, इसके मायने तो यही हुए ना। अब क्यू टी के एकदम पड़ोस में नहीं बैठा है तो कहाँ बैठा है, बताने की जरूरत भी नहीं थी। मैनेजर जो है ग्रुप लीडर और फाइनेंशियल एडवाइजर से घिरा हुआ है, यानी इसके एक तरफ ग्रुप लीडर है, दूसरी तरफ फाइनेंशियल एडवाइजर, तो ये इन दोनों में से किसी एक जगह पर, इसमें ग्रुप लीडर फाइनेंशियल एडवाइजर कोई भी हो सकता है और इसमें भी हो सकता है। तो एक पॉसिबिलिटी हम ये लेके चलते हैं कि यहाँ पे फाइनेंशियल एडवाइजर बैठा हुआ है और यहाँ पे आपका ग्रुप लीडर बैठा हुआ है। दूसरा केस लेना होगा तो आप चाहें तो ले सकते हैं, अगर आप यहाँ पे ग्रुप लीडर बैठा देते तो एक डायग्राम आपको और बनाना पड़ता। अब यहाँ पे जो फाइनेंशियल एडवाइजर है एन के थर्ड राइट पे है, ये फाइनेंशियल एडवाइजर इधर है, इधर से अगर हम फर्स्ट सेकंड थर्ड लें तो एन ये हो जाएगा, एन जो है कंपनी सेक्रेटरी हो गया, एन वाइस प्रेसिडेंट नहीं है, तो जब कंपनी सेक्रेटरी हो गया तो वाइस प्रेसिडेंट कैसे हो सकता है। ओ जो है चेयरमैन के एकदम राइट में बैठा हुआ है, तो चेयरमैन किसको बना दें, इन सबको तो बना नहीं पाएंगे जितने की ब्रैकेट है, क्योंकि ब्रैकेट मतलब पोस्ट फिक्स हो चुकी है, चेयरमैन या तो ये है या तो ये है। अब आगे लिखा हुआ है एम चेयरमैन नहीं है, तो इसका मतलब चेयरमैन ये होगा। अब आप देखिए एक ही पोस्ट बाकी है प्रेसिडेंट की, वो एम को देनी पड़ेगी। अब पिछली कंडीशन पे वापस जाते हैं, ओ कहाँ बैठा है, चेयरमैन के एकदम राइट में, तो ये चेयरमैन, ये इनका राइट है ऑब्वियसली, इधर ओ बैठ गया। आखिरी कंडीशन है कि ये जो सेकंड लास्ट इनफैक्ट कि आर जो है एम के पड़ोस में नहीं बैठा है, उसके बगल में नहीं बैठा है, तो ये एम है आपका। आर कहाँ नहीं आ सकता, आर इन दोनों जगह पे नहीं आ सकता, ये आर हो नहीं सकता, ये टी है, ये आर हो नहीं सकता, ये क्यू है, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, तो आर सिर्फ यहाँ आएगा, सिर्फ यहाँ। एस जो है मैनेजर के बगल में नहीं बैठा हुआ है, तो मैनेजर किधर है, ये एस इधर नहीं आ सकता, इसका मतलब तो एस कहाँ आएगा, एक ही जगह बची है, इधर आएगा, और ये जो जगह खाली बच गई ऑब्वियसली पी आ जाएगा इसमें। तो सबकी पोस्ट फिक्स हो चुकी है, सबके नाम फिक्स हो चुके हैं। इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर अगर नोट्स बना रहे हैं साथ में तो इसको बना लें आप।
आई थिंक सभी ने बना लिया होगा। अब बानवे में है कि तीन ग्रुप बने हुए हैं, इनफैक्ट चार ग्रुप हैं, चार ऑप्शन में कौन सा है जो उस ग्रुप से संबंधित नहीं है। पी मैनेजर ये नहीं है, आप इसको टिक कर सकते थे। एन मैनेजिंग डायरेक्टर ये भी नहीं है क्योंकि एन तो कंपनी सेक्रेटरी है। एम फाइनेंशियल एडवाइजर जबकि एम प्रेसिडेंट है। आर चेयरमैन, आर कहाँ चेयरमैन है वो नहीं है क्योंकि आर जो है ये ग्रुप लीडर है, तो ये सवाल ही गलत है। बानवे नंबर सवाल आपका गलत है। एक मिनट पहले जाके आप इसको देखिए, अरेंजमेंट बन रखा था, उसी अरेंजमेंट को आधार मानते हुए हम ये बताएंगे कि कौन सा इसमें सही है। तो ग्रुप लीडर कंपनी सेक्रेटरी पड़ोसी हैं, ऐसा थोड़ी है कंपनी सेक्रेटरी और वाइस प्रेसिडेंट पड़ोसी हैं। आप डायग्राम ना भी बनाते तो भी कर लेते इसको, तो ये गलत है। एस जो है पी के सेकंड राइट में बैठा है, तो पी के सेकंड राइट में तो आर है। उसके बाद ग्रुप लीडर और वाइस प्रेसिडेंट पड़ोस में बैठे हैं, गलत है ये। ये सही है क्योंकि जो चेयरमैन है मैनेजिंग डायरेक्टर के एकदम लेफ्ट में है, ये बिल्कुल सही है। उसके बाद आप चौरानवे नंबर देखिए कि कितने आठ ऐसे हैं जिनके ठीक बाद में पाँच आ रहा है, इमीडिएटली फॉलोड बाय फाइव, पिचासी ढूंढने हैं। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, जज्बात में मत आइएगा, ये अट्ठावन है, ये है पिचासी। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, अभी रुक जाइए ज़रा, नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह। कुछ कंफ्यूजन हो रही है क्या? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, कोई कंफ्यूजन नहीं है, चौदह इसका सही आंसर है। अब इसके बाद इसमें मिसिंग नंबर क्या आएगा इधर ये बताइए। तो L twelve J ten H eight बारह दस आठ, तो लॉजिक क्या बनाए फिर हम ऐड कर देते हैं। बारह आठ बीस दस तीस, चार सोलह बीस दस तीस, सोलह पाँच इक्कीस, इक्कीस में क्या जोड़ेंगे तीस आ जाए तो नौ जोड़ना पड़ेगा, दैट मीन्स आई। उसके बाद छियानवे नंबर है स्टेटमेंट और अजम्पशन। स्टेटमेंट अजम्पशन में स्टेटमेंट पढ़ते ही हमारे मन में ये सवाल उठना चाहिए कि ये अगर बात बोली गई तो क्या सोच के। दिल्ली से चेन्नई जल्दी पहुंचना है तो हवाई जहाज से आए हैं, ऐसा अगर किसी ने बोला तो क्या सोच के? यही सोच के कि दिल्ली और चेन्नई एयर नेटवर्क से कनेक्टेड हैं, एयरलाइंस जाती हैं। अगर नहीं जाती होती तो इस चीज़ का नाम भी नहीं लिया जाता, ये इम्प्लिसिट है। दिल्ली से चेन्नई जाने के लिए कोई दूसरी व्यवस्था नहीं है, तो कौन सी व्यवस्था है कौन सी नहीं है इस बारे में तो बात ही नहीं हो रही है। दूसरा गलत, सिर्फ पहला इम्प्लिसिट है, only one is implicit C. सत्तानवे नंबर की बात करेंगे। अब यहाँ पे स्पेशल टाइप की नंबर सीरीज है। इक्यासी का डबल एक सौ बासठ, चौवन का डबल एक सौ आठ, छत्तीस का डबल बहत्तर, तो किसका डबल अड़तालीस होगा तो चौबीस का बी। अगला सवाल सिलोजिज्म का है, यहाँ से आप हिंदी मीडियम में इंस्ट्रक्शन देख सकते हैं। कुछ पेपर बुक्स हैं, ये पेपर थोड़ा सा इसका बुक बन गया, कुछ बुक ई बुक हैं, सारी की सारी ई बुक जो है वो मैगजीन है। कोई बुक मैगजीन नहीं है, गलत है। कुछ मैगजीन पेपर है तो ये मैगजीन ये पेपर दूर दूर तक रिलेशन नहीं है, ये भी गलत है। कोई मैगजीन पेपर नहीं है। अब आप रुकिए, आप ये देखिए कि मैगजीन और पेपर इधर भी है, मैगजीन पेपर इधर भी, इधर सम है इधर नो है, तो आइदर और की कंडीशन लग रही है, दूसरे और तीसरे में तो आइदर टू और थ्री फॉलोज ए। उसके बाद निन्यानवे से सौ के बीच एक और पजल आपके सामने है, टोटल पाँच इंस्ट्रक्शन है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो कुल मिला के यहाँ पे सात स्टूडेंट हैं, पी से लेकर वी तक, किसी को एक जैसे नंबर नहीं मिले कि एक के मान लो इक्यासी नंबर आए सौ में तो दूसरे के उतने नहीं आ सकते। सिमिलर वी के हमेशा पी से ज़्यादा आए हैं और पी के क्यू से ज़्यादा आए हैं।
इसके मायने क्या हुए कि जिस पी से वी के ज़्यादा आए हैं वो पी क्यू से ज़्यादा ले आया, तो इनको क्लब कर देंगे, ऐसे लिख देंगे पी के क्यू से ज़्यादा हैं और वी के पी से ज़्यादा हैं, ठीक। ये रिजल्ट हमको ध्यान रखना है अभी के लिए। और जितनी बार आर के हाईएस्ट आएंगे, टोटल सात हैं, उतनी बार टी के सबसे कम आएंगे, यानी इसकी अगर रैंक वन होगी तो टी की सेवन होगी। इसी प्रकार से अगर एस के सबसे ज़्यादा आएंगे, इसकी रैंक वन होगी, तो या तो यू सबसे लास्ट पे होगा सेवन्थ पे, या फिर एस अगर नंबर वन होगा तो एक चीज़ और हो सकती है कि क्यू सबसे लास्ट पे हो जाए। ये रिजल्ट आपके सामने आए हैं। <clears throat> निन्यानवे नंबर है कि अगर वी का स्थान पाँचवां है, वी का स्थान पाँचवां है तो पी सिक्स होगा, क्यू सेवन्थ होगा। तो क्यू सेवन्थ है, इसके मायने क्या हुए? इसके मायने ये हुए कि एस के सबसे ज़्यादा नंबर आ रखे हैं, एस सबसे उच्चतम स्कोर करता है, सी। अब आखिरी क्वेश्चन देखेंगे इस पर्टिकुलर पेपर से, आर को सबसे हाईएस्ट मिले हैं, और अगर आर को सबसे हाईएस्ट मिले हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि या तो यू सेवन्थ आया होगा या तो क्यू सेवन्थ आया होगा। <clears throat> और हम लोग ये जानते हैं कि पी क्यू से ज़्यादा लाया है और वी पी से ज़्यादा लाया है, ये चीज़ है। तो अगर क्यू सेवन्थ है तो पी सिक्स होगा, वी फोर्थ होगा। और पूछा है कि वी किससे कम नहीं होगा, तो ज़्यादा से ज़्यादा फोर्थ आ सकता है, बाकी उसके पहले आ सकता है, उसके बाद में नहीं, तो नॉट लोअर देन फोर्थ।